प्रकाशित वाक्य 21 अध्याय तीन से चार पद। फिर मैंने सिंहासन में से किसी को ऊँचे शब्द से यह कहते सुना कि देख, परमेश्वर का डेरा मनुष्यों के बीच में है, वह उनके साथ डेरा करेगा और वे उसके लोग होंगे और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा और उनकी आँखों से सब आँसू पोंछ डालेगा और इसके बाद मृत्यु ना रहेगी और ना शोक, ना विलाप, ना पीड़ा रहेगी। पहली बातें जाती रही। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों और सभी टीवी के श्रोताओं, इस संदेश को देने से पहले मैं आपको कुछ वर्षा धनुष की तस्वीरों को दिखाना चाहता हूँ। वर्षा धनुष इस कलीसिया में हमें बहुत बार दिखाई देते हैं, मुआन मीठे पानी की जगह पर, और हमारी बहुत सी दूसरी शाखा कलीसियाओं में भी हमने बहुत से वर्षा धनुषों को देखा है। नौ साल पहले मेरे जन्मदिन पर परमेश्वर ने मुझे दो गोलाकार वर्षा धनुष दिखाए और उस पल से परमेश्वर ने हमें बहुत से अलग-अलग प्रकार के वर्षा धनुषों को दिखाया है। और परमेश्वर ने हमसे कहा है कि जब भी तुम इस वर्षा धनुष को देखोगे तब तुम जानोगे कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। और पिछला मंगलवार वो दिन था और परमेश्वर ने हमें बहुत से विविध प्रकार के रंगों का वर्षा धनुष दिखाया। ये हमारी कलीसिया के ऊपर का वर्षा धनुष है जो कि हमारी कलीसिया के ऊपर था। ये बिल्कुल पहले से साफ दिख रहा था। वर्षा धनुष वो कई बार मेरे घर के ऊपर और कई बार मुआन मीठे पानी के वहाँ भी पाए जाते हैं। मैं पहले ऐसे सोचता था कि कोई ऐसा दिन होगा जब परमेश्वर मुझे वर्षा धनुष दिखाएँगे, और परमेश्वर ने मुझे नौ साल पहले एक दिन के बारे में बताया और उस दिन पिता परमेश्वर ने मुझे सबसे पहले वर्षा धनुष को दिखाया। ये एक बहुत बड़ा वर्षा धनुष था और जो इसका रंग था वो बहुत ज़्यादा सुंदर था। हम इसे बिल्कुल साफ तौर से देख पा रहे थे।
ये स्वर्ग की श्रृंखला का उन्नीसवां संदेश है। आज मैं आपको लगातार स्वर्ग के जीवन के बारे में बताऊंगा। स्वर्ग में आपको वहाँ पर अपने खाने के लिए और अपने वस्त्रों के लिए आपको पसीना बहाने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर मैं स्वर्ग में क्या करूँगा? क्या मैं वहाँ पर बोर हो जाऊँगा? और फिर अनंत काल के लिए मैं वहाँ पर क्या करूँगा? हो सकता है कि आप इस तरीके से सोचते हो, तो कृपया करके आप इस बारे में चिंता ना करें। स्वर्ग में वहाँ पर ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जिनका आप आनंद लेंगे। जिस तरीके से मैंने आपको पिछले दो संदेशों में बताया है, वहाँ पर ऐसी बहुत सी मनोरंजक चीज़ें हैं और वहाँ पर ऐसे बहुत से मनोरंजक पार्क हैं, बहुत से खेल हैं और वहाँ पर बहुत से भोज होंगे और बहुत सी प्रस्तुतियाँ होंगी और वहाँ का जीवन और ज़्यादा खुशी से भरा है। जिस तरीके से मैंने आपको स्वर्ग के जीवन के बारे में बताया, आज मैं आपको इससे भी बढ़कर जो मैं आपको बताऊंगा, जब आप स्वर्ग में जाएंगे तो आप यहाँ तक कि आप अपनी आंखों से दूर से उन सुंदर चीज़ों को देख सकते हैं और वहाँ पर ऐसी बहुत सी सुंदर चीज़ें होंगी और ये सुंदर चीज़ें ये केवल स्वर्ग में ही हैं और संसार की सबसे सुंदर चीज़ से भी उनकी तुलना नहीं की जा सकती। वहाँ पर आपके ऊपर कोई भी काम करने के लिए दबाव नहीं डाला जाएगा, लेकिन आप आनंद करेंगे जो कुछ भी आप चाहते हैं, क्योंकि आप उसे करना चाहते हैं। इसलिए आप स्वर्ग में वहाँ पर सच्ची खुशी महसूस करेंगे और हर कोई वहाँ पर खुशी और शांति का अनुभव कर सकता है। इस संदेश के द्वारा होने पाए आपका हृदय वो खुशी से भरने पाए और स्वर्ग की आशा के साथ जो कि सच्ची खुशी है। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, पिछले संदेश में मैंने आपको बहुत सी सुंदर प्रस्तुतियों के बारे में बताया था। क्या हम स्वर्ग में वहाँ पर कोई फिल्म देख सकते हैं? हाँ, ये ठीक है, वहाँ पर मूवी थिएटर भी होंगे और आप वहाँ पर फिल्मों को भी देख सकते हैं। जो लोग पहले और दूसरे स्वर्ग के राज्य में जाएंगे उनके लिए सार्वजनिक थिएटर होगा और वो सभी लोगों के साथ मिलकर उन फिल्मों को देख सकते हैं। और जो तीसरे और जो नये यरूशलेम में है उनके पास व्यक्तिगत वहाँ पर फिल्म का थिएटर होगा और वो व्यक्तिगत रूप से उन फिल्मों को देख सकते हैं। जब आप तीसरे स्वर्ग के राज्य में जाएंगे तो सारे के सारे सुविधाएं वो आपके पास होंगी और नये यरूशलेम के बारे में तो कहने की बात ही नहीं है। मैंने आपको मिशनरी पोल के बारे में बताया था जो कि जर्मनी में थे और कुछ पास्टर जो कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो में हैं, उनमें से कुछ पास्टर कहते हैं कि मानवीय चर्च के पास्टर रेवरेंड डॉक्टर जेरोकली, उनके पास स्वयं का अपना प्राइवेट जेट है। ये वो है जो कि मिशनरी पॉल ने कहा।
उन्होंने कहा कि बहुत से कोंगोली पास्टर वो इस बात पर विश्वास करते हैं। उन्होंने मुझसे इस तरीके से कहा, इसलिए मैं इस बात के लिए निश्चित नहीं हूँ कि उन्होंने मेरे लिए ऐसी भली इच्छा से कहा या नहीं, लेकिन ये भद्दा है। क्या मैं इतना ज़्यादा अमीर हूँ कि मैं अपना स्वयं का व्यक्तिगत उस प्राइवेट जेट को खरीद लूँ? किस तरीके से मैं उसका खर्चा उठाऊँगा? लेकिन स्वर्ग में निश्चित तौर से वहाँ पर ऐसा होगा, बहुत से व्यक्तिगत जेट वो मेरे घर में होंगे। अगर आपके पास अपना स्वयं का होम थिएटर होगा तो आप किसी भी समय फिल्म को देख सकते हैं और आप अपने मित्रों को और आप अपने प्रिय लोगों को वहाँ पर बुला सकते हैं और आप एक साथ बैठकर उस फिल्म को देख सकते हैं। बीस साल पहले मैं और मेरा परिवार मिलकर जब कोरिया में धन्यवाद दिवस होता था, हम मिलकर वहाँ जाते थे। लेकिन अब हम वहाँ पर नहीं जाते क्योंकि हम सब प्रभु की सेवा करने में व्यस्त हैं। हम पहले वहाँ पर मसीही फिल्में देखते थे जो कि अनुग्रह से भरी होती थी। हम एक फिल्म को चुनते थे और फिर हम एक साथ मिलकर एक साल में कभी कभार हम वहाँ पर जाते थे। लेकिन हम पहले इसे देखते थे, अब हम ऐसा नहीं करते। हमने हाल फिलहाल में हमने प्रभु के क्रूस के ऊपर उस फिल्म को देखा और मैंने आपको बताया कि हमने उसे देखा, ठीक? लेकिन हम में से सभी, वो सभी के सभी स्वर्ग की आशा से भरे हैं और कोई भी अपने हृदय में खेदित नहीं होता कि वो उन फिल्मों को नहीं देखते। पिछली सर्दियों में मेरी तीनों लड़कियां मेरे पास आई और उन्होंने मुझसे कहा कि अगर हम छुट्टियों में कहीं जाएं तो फिर ये आपके परमेश्वर के कार्यों को पूरा करने में बाधा डालता है, इसलिए हमने इस साल निर्णय लिया है कि हम कहीं भी छुट्टियों में घूमने नहीं जाएंगे। उन्होंने मुझसे इस प्रकार से कहा, इसलिए मैंने उनके उस निर्णय को स्वीकार किया। हमारे भले परमेश्वर वो हमें वापस देते हैं जो भी कुछ हमने इस पृथ्वी पर किया है, और वो हमें बेहतर चीज़ों के साथ और बेहतर प्रतिफल वो हमें निश्चित तौर से वापस चुकाएंगे। तो फिर आप किस तरीके की फिल्म स्वर्ग में देखेंगे? वहाँ पर ऐसी बहुत सी फिल्में होंगी। उन सभी चीज़ों की जब मनुष्य की जुताई इस पृथ्वी पर हो रही थी, जिस तरीके से जब परमेश्वर ने सृष्टि की, नूह की बाढ़, निर्गमन, यीशु की सेवकाई और क्रूस का प्रावधान और पवित्र आत्मा के महान कार्य।
और हमारे विश्वास के पूर्वजों का जीवन इन सभी चीज़ों के ऊपर वहाँ पर फिल्में होंगी। और जिस तरीके से लाल समुद्र को बांटा, दस विपत्तियाँ, हम उन्हें वहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। और सूरज और चाँद को रोक देना, यरदन नदी को पार करना। जब हम इन सभी चीज़ों को देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा मज़ेदार होगा। जब एलिया ने परमेश्वर से प्रार्थना की और जब परमेश्वर ने आग भेजी और जब बारिश हुई और जब उन्होंने 470 मूर्ति पूजकों को हराया तो ये हमारे हृदय को बहुत ज़्यादा प्रभावित करेगा। जब हम इन बाइबल की कहानियों के ऊपर उन फिल्मों को देखेंगे तो हम और ज़्यादा अनुग्रह और और ज़्यादा भावनाओं से भर जाएँगे। ये सभी फिल्में जिस तरीके से दस आज्ञाएँ, पैशन ऑफ द क्राइस्ट, ये स्वर्ग में भी होंगी। अगर प्रेरित पौलुस का जीवन अगर वो कोई हमें एक फिल्म में दिखाए तो फिर हम वहाँ पर देख पाएँगे कि किस तरीके से प्रेरित पौलुस वो प्रभु से मिला और किस तरीके से उसने प्रभु से प्रेम किया और किस तरीके से उसने अपने जीवन को जिया, तो हर कोई वो अपनी भावनाओं से भर जाएगा। जब उस पर पथराव किया गया और दोबारा से उसको जीवन मिला, फिर वो जेल में डाला गया, लेकिन उसने अपने पूरे हृदय से सिलास के साथ परमेश्वर की स्तुति की, तो ये कितना ज़्यादा प्रभावित करने वाला होगा। और यहाँ तक कि उसका जहाज़ टूट गया, वो समुद्र में रहा, उसने तब भी खुशी से परमेश्वर की स्तुति करते हुए वो शहीद हुआ। जब हम इन सभी चीज़ों को देखते हैं तो हमारे हृदय वो बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगी। आप प्रेरित पौलुस की प्रार्थनाओं को और उसकी स्तुतियों को वहाँ पर सुन सकते हैं, जब यहाँ तक कि उसने अपनी कड़ी और कठोर परीक्षाओं में भी जो मनुष्य की कोशिशों से बाहर है, यहाँ तक कि जो बाइबल में भी नहीं लिखी, लेकिन आप उन्हें स्वर्ग में देख सकते हैं। आप धन्यवाद की प्रार्थनाओं को और उन स्तुतियों को जो उसने जेल में पिता परमेश्वर को अर्पित की और रातों और दिन उस जहाज में, उस समुद्र में जब वो रहा, उसने किस प्रकार से वो स्तुतियाँ गाए, ये कितना ज़्यादा प्रभावित करने वाला होगा। स्वर्ग में ये फिल्में ये हमें केवल अनुग्रह से भर देंगी और उन भावनाओं से भर देंगी। यहाँ तक कि एक छोटी सी भी फिल्म वो आपको अनुग्रह और भावनाओं से भर देगी और आपको और ज़्यादा योग्य बनाएगी कि आप परमेश्वर की आराधना करें और आप परमेश्वर से प्रेम करें। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, जब आप स्वर्ग में जाएंगे तो आप स्वर्ग के सभी राज्यों में वहाँ पर जा सकते हैं जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर हैं। जब लोग जब वो ग्लोब के चारों ओर घूमते हैं तो वो ऐसी चीज़ों को देखते हैं जहाँ उन्हें खुशी मिल सकती है।
अगर वो सभी हर एक देशों के कोने कोने में जाए तो उनको कितना ज़्यादा लंबा समय लगेगा। अगर वो बिना कुछ किए, अगर वो अपने पूरे जीवन भर इस पूरे संसार के कोने कोने में जाए तो ये आपके लिए मुश्किल होगा। ये आपके लिए मुश्किल है कि आप इस संसार के कोने कोने में जाएँ। यहाँ तक कि कोरिया में भी सभी के सभी लोग वो इस देश को नहीं देख सकते। कुछ ऐसे लोग हैं जो जीजू द्वीप पर भी नहीं गए हैं और कुछ ऐसे लोग हैं जो हवाई जहाज़ में भी नहीं गए हैं। आप अपने हाथों को उठाएँ अगर आप कभी भी जीजू द्वीप पर नहीं गए हैं। कृपया करके आप अपने हाथों को उठाएँ अगर आप वहाँ पर कभी नहीं गए हैं। मैं सोचता हूँ कि आधे से ज़्यादा लोग हैं या फिर थोड़ा उससे कम। यहाँ तक कि इस छोटे से देश में भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो बहुत सी जगहों पर नहीं गए हैं। तो फिर आप कितना ज़्यादा सोचते हैं कि ये कितना ज़्यादा लंबा समय लेगा अगर आप सभी स्वर्ग के राज्य में जाएँगे? ये बहुत ज़्यादा बड़ा है और इस पृथ्वी पर इसकी तुलना किसी भी चीज़ के साथ स्वर्ग के राज्य की तुलना नहीं की जा सकती। अगर हम स्वर्ग के राज्य की तुलना करें तो ये पृथ्वी ये केवल एक बिंदु की तरह है। कुछ लोग इसे अच्छे तरीके से नहीं समझ पाते कि ये पृथ्वी ये एक बिंदु की तरह है। 1980 में मैंने एक अखबार में पढ़ा था, वहाँ पर एक अनुच्छेद था। उसमें इस प्रकार से लिखा हुआ था कि अगर हम इस पृथ्वी की तुलना पूरे ब्रह्मांड से करें तो ये केवल एक बिंदु की तरह है, ये मेरे विचार नहीं है। मैंने एक अनुच्छेद में पढ़ा था और मैंने कहा कि इस पूरे ब्रह्मांड में वहाँ पर बहुत से तारे हैं। इसीलिए अगर हम इस पृथ्वी के समय के अनुसार देखें तो ऐसा लगता है कि पूरे स्वर्ग के राज्य को देखने में बहुत ज़्यादा लंबा समय लगेगा। आपको इस बात को याद रखना चाहिए कि बहुत ज़्यादा लंबा समय लगेगा। जब आप पूरे स्वर्गलोक को देखेंगे, निश्चित तौर से वहाँ पर कुछ ना कुछ सीमाएँ होंगी। जब आप ऊँचे स्वर्ग के राज्यों में जाएँगे, जब आप अपने स्वर्गीय स्थानों से वहाँ पर जाएँगे, लेकिन जो भी है, आप वहाँ पर कुछ ताज़ा और वहाँ पर हमेशा आपको कुछ ना कुछ नया महसूस होगा। जब आप दूसरे देश में जाते हैं तो कोई मायने नहीं रखता कि आप कितने सुंदर दृश्य का आप आनंद लेते हैं, लेकिन आपको अपने आप को उस नए वातावरण के अनुसार ढालना पड़ता है, यहाँ तक कि पानी के अनुसार। और आप वहाँ पर थका हुआ महसूस कर सकते हैं क्योंकि आप बहुत ज़्यादा लंबे समय तक यातायात के साधनों का प्रयोग करते हैं, जिस तरीके से कार, हवाई जहाज़। लेकिन जब आप स्वर्ग में जाएँगे, आप कभी भी वहाँ पर नहीं थकेंगे क्योंकि आप उस समय उस स्वर्गीय देह को पहन लेंगे, क्योंकि आपका हृदय और स्वर्गीय देह कभी भी नहीं बदलेगा। इसलिए आप लगातार यहाँ तक कि उन जगहों पर बार बार जाएँ तो भी आप बोर नहीं होंगे। इसलिए आप जब भी कभी भी स्वर्ग में किसी भी स्थान पर जाएँगे तो आप हमेशा खुशी और आनंद से भरे रहेंगे।
जो हमारे स्वर्गीय देह का वज़न होगा वो ज़्यादा नहीं होगा, इसलिए आप बहुत हल्के से चल सकते हैं और आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगी और कोई मायने नहीं रखता कि आप कितना ज़्यादा लंबा चलें। आपके पैर कभी भी नहीं सूझेंगे और ना ही कभी कोई छाला आपके पैरों पर होगा। आपकी साँसें कभी भी फूलेंगी नहीं, लेकिन आप जितना दौड़ना चाहते हैं आप उतना ही दौड़ सकते हैं। जब आप अपने अनंत स्वर्ग के स्थानों पर जाएँगे, श्वेत महान न्याय सिंहासन के बाद, उसके बाद आप स्वर्गीय देह को पहनेंगे। स्वर्गीय देह वो हर एक स्वर्ग के राज्य के अनुसार वो आपके लिए अनुकूल होगी। आपके स्वर्गीय देव वो ऐसा महसूस करेगी कि उसका वजन कुछ भी नहीं है, केवल थोड़ा सा ही है, इसलिए आप बहुत ज़्यादा हल्के कदमों से चल सकते हैं। अगर आप ऊंचा कूदना चाहें तो आप उतना ही ऊंचा कूद सकते हैं, इस पृथ्वी से भी बढ़कर। जब एस्ट्रोनॉट्स जब वो चांद की सतह पर आते हैं और जब वो टीवी पर दिखाया गया था, मैं सोचता हूँ कि 1960 के दशक की बात है, वो बहुत ज़्यादा हल्के लग रहे थे और वो भारी चीज़ों को भी आसानी से उठा सकते हैं। जब कोई उन्हें आगे की ओर धकेलता है तो वो उड़ जाते थे, वो अपने आप को नियंत्रित नहीं कर पाते। अगर आपने कभी शून्य गुरुत्वाकर्षण को देखा है तो आप इसे अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। उन्हें एक बहुत ज़्यादा महान ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है कि वो अपने आप को नियंत्रित कर पाएँ। बिना उसके वो उस तह पर इधर-उधर ऐसे ही फिसलते रहेंगे। अगर आप इस शून्य गुरुत्वाकर्षण को समझते हैं तो आप इस बात को आसानी से समझ सकते हैं जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि आप आत्मा में उड़ नहीं सकते। जब आप अपनी आखिरी सांसों को लेंगे और जब आपकी आत्मा आपके शरीर को छोड़ेगी तो फिर आपकी आत्मा वो ऊपरी कब्र में जाएगी और जब हमारे प्रभु आएंगे और फिर वो प्रभु से मिलेंगी और उसके बाद वो पुनरुत्थानित देह को पहन लेगी और वो सात साल के विवाह भोज में जाएंगे। हम इस शरीर में सामान्य हैं, हम पुनरुत्थानित देह में बदल जाएंगे और उसके बाद फिर हम अपने प्रभु से मिलेंगे। जब प्रभु हमारे नामों को पुकारेंगे तो हम प्रभु के साथ जाएंगे। अगर त्रिएक परमेश्वर में से कोई भी अगर वो नए यरूशलेम से स्वर्गलोक में जाना चाहे तो वो वहाँ पर तभी की तभी जा सकते हैं, लेकिन पिता परमेश्वर प्रभु और पवित्र आत्मा में थोड़ा सा अंतर है। जब हमारे परमेश्वर के पास पुनरुत्थानित देह नहीं है, वो आत्मा है और वो आसानी से वहाँ पर जा सकते हैं। परमेश्वर पुत्र और पवित्र आत्मा वो पिता परमेश्वर से थोड़ा सा अलग है और उनके पास पवित्र देह है।
उनके पास पवित्र देह है और ये त्रिएक परमेश्वर के उस ईश्वरीय स्वभाव में ये संभव है। वो उस क्षेत्र में पक्षियों की तरह तो नहीं उड़ सकते, लेकिन वो समय और दूरी पर प्रबल होकर वो वहाँ पर जा सकते हैं। न केवल हर समय प्रभु इस तरीके से जाएँगे, वो चल सकते हैं और वो दौड़ भी सकते हैं, लेकिन जब उनको ज़रूरत होगी तो वो समय और दूरी को मिटाते हुए, इन क्षेत्रों को मिटाते हुए वो वहाँ पर पहुँच सकते हैं। इसलिए मैं आशा करता हूँ कि आप इन बातों को अच्छे तरीके से समझेंगे कि इसका मतलब यह नहीं कि आप स्वर्ग में पक्षियों की तरह उड़ेंगे। आपकी स्वर्गीय देह, उसका वज़न वो बहुत ज़्यादा कम है, जिस तरीके से केवल पंखों का वज़न होता है। जिस तरीके से केवल पंखों का वज़न होता है, जब आप स्वर्ग की बहुत से जगहों पर जाएँगे या फिर जब आप किसी दूसरे व्यक्तियों के घरों में जाएँगे तो आप बहुत से अलग-अलग यातायात के साधन ले सकते हैं। यहाँ तक कि वो यातायात के साधन वो बहुत ज़्यादा आरामदायक होंगे, आप कभी भी थकेंगे नहीं और ना ही कोई आपको असुविधा होगी, चाहे आप कितने भी ज़्यादा लंबे समय तक जाएँ। उन सभी यातायात के साधनों में से कुछ सार्वजनिक यातायात के साधन होंगे, जिस तरीके से स्वर्ग की रेल और कुछ हमारे व्यक्तिगत यातायात के साधन होंगे, जिस तरीके से बादलों की कार और गोल्डन कैरेजेस। फिर क्यों हमें स्वर्ग में उस रेल की ज़रूरत है और स्वर्गलोक में पहले राज्य में, दूसरे राज्य में वहाँ पर कोई भी हमारे व्यक्तिगत यातायात के साधन नहीं है, इसलिए वो इस स्वर्ग की रेल का उपयोग करेंगे। मेरा मतलब यह नहीं कि वहाँ पर स्वर्ग में बस है, हाँ निश्चित तौर से वो भी हो सकती है। तो क्या आप सोचते हैं कि वहाँ पर तीसरे स्वर्ग के राज्य में और नए यरूशलेम में कोई भी स्वर्गीय ट्रेन नहीं होगी? वहाँ पर भी होगी। जब दूसरे और तीसरे स्वर्ग के लोग जब वो नए यरूशलेम में आएँगे तब वो उस स्वर्ग की रेल का उपयोग करेंगे, क्योंकि उनके पास अपना कोई व्यक्तिगत यातायात का साधन नहीं है, इसलिए वो उस रेल का उपयोग करेंगे। अगर मैं कहूँ, अगर आप अपने परिवार को वहाँ पर आमंत्रित करते हैं तब आप उनसे मिलने के लिए अपनी कार को चलाकर बाहर जाएँगे और फिर आप उन्हें वहाँ लेकर आएँगे। अगर आप इन यातायात के साधनों का वहाँ पर स्वर्ग में आप इनकी सवारी करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा खुश होंगे। ये बिल्कुल इस तरीके से है जिस तरीके से चलने से अच्छा है कि हम बस में जाएँ, और बस में जाने से अच्छा है कि हम अपनी खुद की कार में जाएँ। जो स्वर्गीय रेल होगी वो बहुत से सुंदर मणि रत्नों से जड़ी होगी और कहीं पर भी हमें उसमें बैठने में कोई असुविधा नहीं होगी, और जो सभी की सभी सीटें होंगी वो सभी यात्रियों के लिए होंगी और वो बहुत ज़्यादा आरामदायक होगी और वो कहीं भी जा सकते हैं।
स्वर्ग में कोई मायने नहीं रखता कि आप कितनी दूर जाएँ, आप कभी भी नहीं थकेंगे। मैं निश्चित नहीं हूँ कि वहाँ पर लोकल ट्रेन्स भी होंगी या नहीं। वहाँ पर लोकल ट्रेन और एक्सप्रेस ट्रेन भी होती है। और ये बिल्कुल अलग है लोकल ट्रेन में सवारी करना और एक्सप्रेस ट्रेन में सवारी करना। लेकिन के टी एक्स के बारे में क्या है, उस पर सवारी करना ये बिल्कुल टी जी वी की तरह होता है। कोरिया में के टी एक्स होता है। मैं कभी भी उस पर नहीं गया, मैंने कभी भी के टी एक्स की सवारी नहीं की। अगर हम कहें, अगर आप यूरोप में टी जी वी की सवारी करते हैं, मैंने टी जी वी की सवारी की है ये स्विट्ज़रलैंड में, या फिर मैंने फ्रांस में इसकी सवारी की है, या फिर जर्मनी में, लेकिन जो भी है मैंने पहले टी जी वी की सवारी की है। क्या आप जानते हैं कि वो कितना तेज़ चलता है? जो कोई खिड़की से बाहर से गुजरता है तो हम आश्चर्यचकित होते कि ये क्या था। बाद में हमें पता चला कि ये बिजली का खंभा था। यहाँ तक कि वो ट्रेन वो बहुत ज़्यादा तेज़ चलती है तो भी उसमें जो कप और गिलास होते हैं वो कभी भी नहीं हिलते। मैंने उन्हें बिल्कुल ध्यान से देखा है। यहाँ तक कि कॉफ़ी भी वो कप से बाहर नहीं गिरती। जब वो जो स्वर्गलोक में है, जब पवित्र नगर यरूशलेम में उनको आमंत्रित किया जाएगा, तब वो इस तरीके की ट्रेन में जा सकते हैं। जो नए यरूशलेम और जो स्वर्गलोक के बीच की दूरी है, वो इस पृथ्वी के माप के अनुसार उसको नहीं मापा जा सकता। स्वर्गीय ट्रेन वो हवा में उड़ सकती है, इसलिए वो इससे भी तेज होंगी। अगर वो ज़मीन पर चले तो वो उससे भी तेज हवा में उड़ेंगी। क्या जो स्वर्ग की ट्रेन है वो उड़ेगी? हाँ, वास्तव में ऐसा होगा। क्या आप सोचते हैं क्या वो स्वर्ग में उड़ेंगी? यहाँ तक कि इस पृथ्वी पर भी ऐसी ट्रेन होती है जो उड़ती नहीं है। एक ऐसी ट्रेन जापान में है जो शायद उड़ती है, वो हवा में उड़ती है और ये बहुत तेज़ दौड़ती है। मैंने सुना है, मैंने सुना इन्हें मैग्नेटिक लेविटेशन ट्रेन कहते हैं। एक मैग्नेटिक लेविटेशन प्रपोजल ट्रेन, ऐसी ट्रेन वो इस पृथ्वी पर भी है, तो फिर वो स्वर्ग में क्यों नहीं होंगी? वो सभी की सभी वो बहुत तेज़ी से उड़ेंगी। हमारे पिता ने इस तरीके से उन्हें बनाया है।
आप केवल ऐसे कल्पना कीजिए कि एक ट्रेन हवा में उड़ रही है और सुंदर ज्योतियाँ उसके चारों ओर है और आप खिड़की से बाहर उस खिड़की से देख रहे हैं। एक बहुत सुंदर दृश्य है और ये कोई एक सपना नहीं है। ये स्वर्ग की वास्तविक चीज़ें होंगी। और जब वो सोने के पुल को पार करेंगी, ये उनसे संबंधित है जो कि यरूशलेम में है। और जब वो दूसरे स्वर्ग के राज्यों में जाएँगी, ये गोल्डन कैरेज, ये एक सोने का कैरेज है और इसके सफ़ेद पंख हैं और ये भी उड़ेगा और इसके अंदर एक बटन है, उसके द्वारा ये ऑटोमेटिक सिस्टम के अनुसार ये उड़ेगा और ये चलेगा। मैं सोचता हूँ कि मैंने एक टीवी पर न्यूज़ चैनल पर सुना था या फिर मैंने अखबार में देखा था। भविष्य में यातायात के साधन वो हाथों के द्वारा नहीं, लेकिन वो मनुष्य के सोच विचारों के द्वारा नियंत्रित किए जाएँगे। जब ड्राइवर उसे रोकना चाहेगा और जब वो उसके बारे में सोचेगा तो फिर कार वो अचानक से रुक जाएगी। इसीलिए उसको बोलने की भी ज़रूरत नहीं होगी। उन खबरों के द्वारा बताया गया कि भविष्य में ऐसे यातायात के साधन होंगे, लेकिन मैं ऐसा नहीं सोचता कि हम उसे इस पीढ़ी में देख सकते हैं। लेकिन अगर हम हमेशा हमेशा के लिए रहें तो हो सकता है कि हम उसे देख पाएँ, लेकिन अब हमारे पास ज़्यादा समय इस पृथ्वी पर नहीं बचा है। जो बादल है वो स्वर्ग में यातायात के साधनों के रूप में उनका उपयोग किया जाएगा। मैंने आपको बताया जो स्वर्ग के बादल हैं वो हमें बहुत ज़्यादा खुशी और आनंद देते हैं और स्वर्ग में उनका प्रयोग सजावट के लिए भी किया जाएगा। जब हम बादलों पर जाएँगे तो वो आपको और ज़्यादा ज्योति देगा और वो आपको और ज़्यादा अधिकार और और ज़्यादा महिमा देंगे। पहला थिस्सलुनीकियों चार अध्याय उसका सोलह और सत्रह पद हमें बताता है, क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा, उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वो पहले जी उठेंगे। इसलिए जो स्वर्ग के बादल है वो परमेश्वर के संतानों को और ज़्यादा सुंदर और और ज़्यादा महिमा में बनाएँगे। अगर आपने एक ऐसी कहानी को पढ़ा है जिसमें जो मुख्य पात्र है अगर वो अपने व्यक्तिगत बादल पर उड़ता है तो आप भी सभी चाहेंगे कि आप भी बादल में उसकी तरह सवारी करें जिस तरीके से वो सवारी कर रहा है। आप ऑटोमेटिकली स्वर्ग में उन बादलों को ढूंढ सकते हैं जो कि बहुत ज़्यादा रोचक है और जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर है।
ये बादलों का ऑटोमोबाइल है। ये पानी की बूंदों से नहीं बना है। हमारे पिता परमेश्वर ने इस ऑटोमेटिक बादल को महिमा के लिए बनाया और वो अपने संतानों को प्रतिफल के रूप में देंगे। ये ऑटोमोबाइल ये केवल ऐसे ही किसी को नहीं दिया जाएगा, लेकिन वो लोग जो तीसरे स्वर के राज्य में जाएँगे और जो इससे ऊपर जाएँगे, उनको यरूशलेम में दिया जाएगा। ये उनका व्यक्तिगत यातायात का साधन होगा। ये ऑटोमोबाइल ये अपने आप में उस महिमा को और उस आदर को और अपने मालिक के सामर्थ्य को दिखाता है। अगर आप नए यरूशलेम में जाते हैं तो आप इस योग्य होंगे कि आप इस बादल के ऑटोमोबाइल को चला सकते हैं और आप प्रभु के साथ जहाँ जाना चाहें आप वहाँ पर जा सकते हैं और स्वर्गीय सेना और स्वर्गदूत वो आपके साथ होंगे। अगर आप अपनी आत्मिक देह के बारे में सोचें तो ये बहुत ज़्यादा हल्की है, तो फिर आप बादलों पर उड़ने पाएंगे। ये बिल्कुल ऐसा होगा जिस तरीके से राजा और रानी जब वो जाते हैं तो उनके साथ बहुत सी सेना जाती है। इसी तरीके से स्वर्गीय सेना भी वो अपने मालिक की महिमा को दिखाएगी। ये बादलों का ऑटोमोबाइल वो स्वर्गदूतों के द्वारा चलाया जाएगा और बहुत से स्वर्गदूत वो आपकी सेवा करेंगे और बहुत से स्वर्गदूत वो आपके साथ होंगे। आप यहाँ पर कंफ्यूज ना हो, जो गोल्डन कैरेज है वो ऑटोमेटिकली चलाया जाएगा। आपको केवल क्या करना है, आपको उसमें केवल बटन को दबाना है, लेकिन जो ये बादल का ऑटोमोबाइल है ये स्वर्गदूतों के द्वारा चलाया जाएगा। नए यरूशलेम में जब आप गोल्फ खेलेंगे और जब आप कहीं पर जाने की कोशिश करेंगे, जो छोटे बादल का ऑटोमोबाइल है वो आपके पैरों के पास आपका इंतज़ार करेगा। अगर आप उस ऑटोमोबाइल पर जाएंगे तो वो ऑटोमोबाइल वो आपको वहाँ लेकर जाएगा जहाँ आपकी बॉल गिरी हुई है। जो गोल्फ का मैदान है वो स्वर्ग में बहुत ज़्यादा बड़ा है और जो गेंद है वो बहुत ज़्यादा दूर तक गिरेगी। इसीलिए ये आपके लिए आरामदायक नहीं होगा अगर आपको बहुत ज़्यादा दूर उस गेंद को लेने जाना पड़े। इसीलिए वो ऑटोमोबाइल वो हमारा इंतज़ार करेगा और उसके बाद हम फिर उसमें जाएंगे। आप इस बात की कल्पना करें कि आप हवा में उड़ रहे हैं उस बादल के ऑटोमोबाइल पर नए यरूशलेम में, और बहुत से स्वर्गीय सेना और बहुत से स्वर्गदूत वो आपके साथ हैं। और आप कल्पना करें कि आप उस ऑटोमोबाइल पर प्रभु के साथ जा रहे हैं या फिर उन लोगों के साथ आप स्वर्गीय ट्रेन में जा रहे हैं जिनसे आप प्रेम करते थे, उनके साथ आप घूम रहे थे। अगर आपके पास सच्ची स्वर्गीय आशा है तो आपका हृदय वो सच्ची खुशी और आनंद से भर जाएगा। अगर आपके पास ऐसा विश्वास है तो फिर ऐसा क्या है जो आपको इन संसार की चीज़ों से आनंद मिलता है? इसीलिए आप इन सांसारिक चीज़ों की ओर देखना बंद कर दें।
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, अब मैं आपको स्वर्ग में बातचीत के बारे में बताऊंगा। हमारे समय में इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी नहीं थी और जब हम एक दूसरे से बातचीत करते थे फ़ोन के द्वारा, और यहाँ तक कि फेस टू फेस भी अब हम बातचीत कर सकते हैं। जब मैं इस तरीके के संदेशों को 1980 में देता था तो मैंने कहा कि हमारे भविष्य में ऐसा समय आएगा कि जब हम एक दूसरे को फ़ोन पर बातचीत करते हुए देख सकते हैं। अब ऐसा हो रहा है, ठीक? जब मैं वाशिंगटन गया था 1990 में, मैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हुआ। मैं वहाँ पर शाखा कलीसिया में गया। उन्होंने कहा कि वो अपने सीनियर पास्टर जी से उन संदेशों को सुन रहे हैं जो कि सियोल में है। अब वो स्क्रीन पर उन संदेशों को सुन सकते हैं। उन्होंने मुझे वहाँ पर दिखाया और मैं बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हुआ। वाओ! अब शाखा कलीसियाएँ भी अब वो सीनियर पास्टर को स्क्रीन पर देख सकते हैं। वाओ! इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हुआ। आप क्या सोचते हैं कि स्वर्ग में हम किस तरीके से बातचीत करेंगे? हमारा बातचीत करने का तरीका नए यरूशलेम में वो बिल्कुल आत्मिक बातचीत होगी। आप अपने हृदय में समझ सकते हैं कि दूसरा आपको क्या कहना चाहता है। उदाहरण के लिए, जब हमारे पिता परमेश्वर वो एक बहुत बड़े भोज को रखेंगे और जब वो हमें स्वर्ग में वहाँ पर बुलाएंगे और स्वर्ग में सभी को आमंत्रित करेंगे वहाँ पर, और जो नए यरूशलेम में है वो इस बात को समझने पाएंगे कि उस भोज की तैयारी कैसे करें और उनको क्या करना है। हमारे पिता परमेश्वर वो अपनी उस सुगंध को देंगे अपनी प्रिय संतानों को बुलाने के लिए, लेकिन जो यरूशलेम में रहने वाले हैं वो इस बात को समझ सकते हैं कि क्यों पिता परमेश्वर ने उस भोज को रखा है और क्यों वहाँ पर जाना है। यह इसलिए है क्योंकि जो यरूशलेम में रहते हैं वो हमारे पिता परमेश्वर के हृदय के सदृश हैं और वो पिता परमेश्वर की इच्छा को वो उस आत्मिक बातचीत के द्वारा समझ सकते हैं और ये आत्मिक बातचीत को आसानी से वो अपने हृदय में उसको समझ सकते हैं। ये आत्मिक बातचीत ये थोड़ा उसे कम होता जाएगा जिस तरीके से तीसरा स्वर का राज्य, दूसरा स्वर का राज्य, पहला स्वर का राज्य और स्वर्ग लोक। केवल आपके हृदय का वो भाग जो आपने आत्मा में जोता है वो ही स्वर्ग में जाएगा। इसीलिए जो कोई भी निचले स्तर पर है, जो स्वर्ग के निचले स्थानों में है, वो आत्मा में नहीं आए जो कि पिता परमेश्वर चाहते थे। अगर हमारे पिता परमेश्वर ऐसे व्यक्ति को बुलाएंगे जो पहले स्वर्ग के राज्य में है, अगर उसे यरूशलेम में आमंत्रित करे तो फिर स्वर्गदूत उड़ेंगे और वो उसे आमंत्रण पत्र को देंगे।
इसीलिए स्वर्गदूतों के द्वारा उनको वो आमंत्रित पत्र दिया जाएगा, तब फिर उनको मालूम होगा कि यरूशलेम में एक भोज रखा गया है। जिस तरीके से मनुष्य स्वर्गदूत वो उनसे बहुत तेज चलते हैं, स्वर्गदूत वो यहाँ से वहाँ जा सकते हैं क्योंकि वो आत्मिक प्राणी है, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा जल्दी जा सकते हैं। ये उनके ऊपर निर्भर करता है, जहाँ कहीं भी वो जाना चाहते हैं वो जा सकते हैं। और दूसरा, केवल जब आप संपूर्ण आत्मा में आएंगे और जब आप आत्मिक तौर से दूसरों से बातचीत करेंगे, जो यरूशलेम के लोग हैं वो संपूर्ण आत्मा में आए और वो पिता परमेश्वर के हृदय के सदृश बने, इसलिए वो आसानी से बातचीत कर सकते हैं। अगर पति और पत्नी वो आत्मा और संपूर्ण आत्मा में आते हैं तो वो कितने ज़्यादा खुश होंगी। वो हृदय में एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं और वो बहुत ज़्यादा खुश होंगे। लेकिन अगर पति वो शारीरिक जन है और पत्नी आत्मिक जन है तो ये उनके लिए मुश्किल होगा। जो पति है वो हमेशा न्याय और निंदा करेगा, तो फिर पति क्या करेगा? वो कलीसिया में वो अपनी पत्नी से बाद में आया और जब तक वो आत्मा में आए तब तक उसे इंतज़ार करना है, और जब वो एक बार आत्मा में आ जाएगा तो फिर वो अपनी पत्नी के हृदय को आसानी से समझ सकता है। अगर हम कहें, अगर कोई आपको नफ़रत की नज़र से देखता है तो ये फिर आपके विश्वास के ऊपर निर्भर करता है। अगर आप शारीरिक जन हैं, अगर आप पहले, दूसरे या तीसरे विश्वास के स्तर पर हैं तो आप उसके साथ बिल्कुल अलग तरीके से व्यवहार करेंगे। जब आप उसे देखेंगे कि वो आपसे नफ़रत करता है तो फिर आप उसका न्याय कर सकते हैं। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आपका हृदय कितना ज़्यादा बुरा है। उस व्यक्ति के अंदर मेरे लिए दुर्भावना है, वो मेरे कामों को पसंद नहीं करता, जो भी कुछ मैं कर रहा हूँ। हर एक चीज़ें जो न्याय और निंदा करना है वो आपके हृदय से बाहर आएंगी और आप भी अपनी नफ़रत को उससे दिखाएंगे। तो फिर आत्मा के जन के बारे में क्या है? वो हमेशा भलाई की नज़र से सोचते हैं, वो आत्मा की नज़र से सोचते हैं। वो इस तरीके से सोचते हैं ना केवल सौ प्रतिशत, लेकिन वो केवल हमेशा भलाई में सोचने की कोशिश करते हैं। वो कभी ऐसे नहीं सोचते कि दूसरा व्यक्ति मेरे बारे में बुरा सोच रहा है। वो कोई ना कोई कारण ढूंढने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कुछ भी बुरा नहीं सोचते, इसलिए वो कभी भी दूसरों को गलत नहीं समझते। लेकिन शारीरिक जन वो बहुत सी चीज़ों को गलत समझते हैं, वो आत्मा के जन को गलत तरीके से समझते हैं। जो आत्मिक जन है उसके सोच विचार वो कभी भी ऐसे नहीं होते। जो कि शारीरिक लोग हैं तो फिर वो किस तरीके से बातचीत करेंगे? परमेश्वर वो लोगों के हृदय को ढूंढते हैं, लेकिन शारीरिक लोग वो नहीं। इसीलिए पिता परमेश्वर हमसे किसी का न्याय और निंदा करने के लिए हमसे मना करते हैं। इसलिए हमें कभी भी दूसरों का न्याय और निंदा नहीं करना चाहिए।
हो सकता है कि वो दस में से एक या दो बार वो ठीक न्याय करे, लेकिन वो वास्तव में हमेशा गलत न्याय करते हैं। विशेष तौर से जब हम आत्मा के जन का न्याय करते हैं तो ये ठीक नहीं है। शारीरिक जन वो कभी भी आत्मा के जन का न्याय नहीं कर सकता। वो केवल इसे तब कर सकता है जब वो आत्मा में आए और संपूर्ण आत्मा का जन वो पवित्र आत्मा की आवाज़ को सुन सकता है, इसलिए वो परमेश्वर को खुश कर सकता है, क्योंकि वो परमेश्वर के हृदय को जानते हैं। इसलिए वो परमेश्वर के हृदय के सदृश होते हैं और वो परमेश्वर को खुश करते हैं। लेकिन जो शारीरिक जन है वो ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन उनका हृदय वो पिता परमेश्वर के हृदय से बहुत ज़्यादा दूर होते हैं। वो पवित्र आत्मा की आवाज़ को नहीं सुनते, वो पवित्र आत्मा के द्वारा अगुवाई नहीं प्राप्त करते, वो ना ही सुनते और ना ही कोई उनको पवित्र आत्मा की अगुवाई मिलती है। यहाँ पर जो भी सभी बिजनेसमैन हैं, अगर वो आत्मा और संपूर्ण आत्मा में आए, अगर उसके बाद वो अपना बिजनेस करे तो पवित्र आत्मा उनको बहुत सी बातों को सिखाएगी और पवित्र आत्मा आपको एक अच्छा व्यवसाय करने में आपकी मदद करेगी। आपको कोई भी अपना शेड्यूल बनाने की ज़रूरत नहीं होगी और आपको डिटेल लेने की ज़रूरत नहीं होगी जिन्हें आप आमंत्रित करना चाहते हैं। कोई मायने नहीं रखता कि आपने किस प्रकार का वायदा किया दूसरों से मिलने के लिए। कभी-कभार आप उन वायदों को तोड़ देते हैं और कभी-कभार आप असुविधा महसूस करते हैं जब आप अपने कामों को पूरा नहीं कर पाते। स्वर्ग में आपको ऐसी असुविधा आपको कभी भी नहीं होगी। अगले संदेश में मैं आपको और ज़्यादा गहराई से बताऊंगा कि स्वर्ग में आप कितने ज़्यादा खुश और आरामदायक होंगे जब आप आत्मिक तौर से किसी सभा के लिए दूसरों से बातचीत करेंगे। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, मैं आपको इस संदेश का निष्कर्ष देता हूँ। आज मैंने आपको फिल्मों के बारे में बताया, यात्रा के बारे में बताया और मैंने आपको यातायात के साधनों के बारे में बताया और किस तरीके से हम वहाँ पर बातचीत करेंगे। इन सभी चीज़ों में से हम उन बातों को देखें। इस पृथ्वी पर जो हम बातचीत करते हैं वो तकनीकी के अनुसार वो बिल्कुल अलग-अलग होती है और दूसरे शब्दों में स्वर्ग में वहाँ पर कोई भी शारीरिक जन नहीं होगा, इसलिए आत्मिक तौर से हम आसानी से बातचीत कर सकते हैं उसके अनुसार कि कितना ज़्यादा आपने अपने हृदय को आत्मा में जोता है। जिस तरीके से जब हम परमेश्वर के वचनों का प्रचार करते हैं, उसी तरीके से जो उनको समझने का स्तर होता है, जितना ज़्यादा प्रेम और जितना ज़्यादा भलाई हमने अपने हृदय में जोती है, उतना ही ज़्यादा गहराई से हम उसको समझ सकते हैं। अपने हृदय के अनुसार ही हम उन वचनों को समझ सकते हैं।
जब हम एक ही film Passion of the Christ, बहुत से लोग जब उस फिल्म को देखते हैं एक साथ बैठकर, तो कुछ लोग अपने हृदय में बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं, वो आंसू को बहाते हैं, और दूसरे लोग वो ज़्यादा प्रभावित नहीं होते, वो केवल बैठे रहते हैं और उसे देखते हैं। ये इसीलिए है कि आपके हृदय में कितना ज़्यादा प्रेम और भलाई है और कितना ज़्यादा आपने अपने हृदय को आत्मा के अनुसार जोता है। ये आत्मा का हिस्सा जो आपके हृदय में है, यही स्वर्ग में जाएगा। इसीलिए अगर आप वास्तव में आप स्वर्ग में हमेशा के लिए सबसे खुशी जीवन जीना चाहते हैं तो आपको अपने हृदय को संपूर्ण आत्मा में जोतना है। हमारे प्रभु यीशु मसीह ने लूका सत्रह अध्याय उसके इक्कीस पद में कहा, और लोग यह ना कहेंगे कि देखो यहाँ है या वहाँ है, क्योंकि देखो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे बीच में है। दूसरे शब्दों में आप बेहतर स्वर्गीय स्थानों में जा सकते हैं जितना ज़्यादा आप अपने हृदय को आत्मा के अनुसार जोतेंगे। जब मैं नया विश्वासी था और जब मेरी पत्नी भी, जब हम लोगों से पूछते थे कि स्वर्ग कहाँ पर है, तो वो कहते थे कि स्वर्ग वो हर एक के हृदय में होता है। जब डीकन और डीकनेस जब वो मेरे घर पर आए, तब मैंने उनसे पूछा कि लोग कहते हैं कि स्वर्ग हमारे हृदय में हम उसे रख सकते हैं, तो फिर किस तरीके से स्वर्ग को मैं अपने हृदय में रखूं? तब उन्होंने कहा कि आप इस बात पर विश्वास करें और जब आप इस बात पर विश्वास करेंगे तो आप स्वर्ग में जाएंगे। उन्होंने मुझसे इस तरीके से कहा कि मैं अपने हृदय में विश्वास करूं। तब मैं इस बात को नहीं समझ पाया कि कैसे मैं उसे अपने हृदय में बनाऊंगा। लेकिन आप सभी जानते हैं कि क्यों हमारे हृदय में स्वर्ग है। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आपने कितना ज़्यादा आपने अपने हृदय को आत्मा और संपूर्ण आत्मा में जोता है। जब आप समझते हैं कि आत्मा क्या है, तभी आपके लिए आसान होता है कि आप उस आत्मा की गहराई को जानें। अगर आप इसे नहीं जानते तो फिर आप आसानी से अपने मसीह जीवन को नहीं जी सकते। कैसे मैं अपने हृदय में स्वर्ग को रखूं? अगर आप लोगों से पूछेंगे तो फिर लोग आपसे कहेंगे कि आपको इस बात पर विश्वास करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप इन बातों को अच्छी तरीके से नहीं समझते तो फिर आप कैसे विश्वास करेंगे कि आप अपने हृदय में स्वर्ग को बना सकते हैं? क्या अब आप इस बात को अच्छी तरीके से समझ पाए कि आप किस तरीके से स्वर्ग को अपने हृदय में रख सकते हैं? जब आप जानते हैं कि आत्मा क्या है, जब आप जानते हैं कि आत्मा और शरीर क्या है, तब आप इस बात को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं कि आप कैसे स्वर्ग को अपने हृदय में रख सकते हैं। इसीलिए जब आप इस पृथ्वी पर जी रहे हैं, होने पाए आप सभी अपनी बेहतर कोशिश करें कि आप संपूर्ण आत्मा में जितना जल्दी हो सके आप उतना जल्दी आएँ और आप स्वर्ग में बेहतर स्थानों में जाने पाए। मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ।